हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मनीष चौधरी। तो फ्रेंड्स आज करेंगे हम मेंसुरेशन थ्री डी का पार्ट थर्ड है ना, ये थर्ड थर्ड और ये है सिलेंडर यानी कि बेलन, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है। तो सिलेंडर हम बेलन करेंगे। दोस्तों आपको एक बात बता दूं लाइव के बारे में, अभी दो दिन दो तीन दिन पहले आपको वीडियो दिया था मैंने लाइव का, ठीक है। तो लाइव में क्या था, एस एस सी का मैं आपको कराने वाला हूं जी डी का सिलेबस पूरा। तो दोस्तों सिलेबस का अगर हम बात करें तो एस एस सी का जो सिलेबस है उसमें क्या है, एक तो हिंदी होती है, एक होता है मैथ, जी एस भी होती है, रीजनिंग भी होती है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें मैथ रखेंगे हम, हिंदी रखेंगे पच्चीस मिनट्स की, मैथ रखेंगे तीस और जी एस भी लगभग पच्चीस और रीजनिंग भी हम पच्चीस से तीस मिनट का रखेंगे। और बाकी एक बार को कंफर्म करके आपको बता दिया जाएगा एक दो दिन पहले ही लाइव से। बाकी दोस्तों एस एस सी जी डी हम लाइव का नाम रखेंगे, लाइव क्लास का। बाकी ये जो आपको काम आने वाली चीज है उसमें जो आपका आर पी एफ एग्जाम है, सिलेबस क्या है बिल्कुल सेम ही है, बस एक हिंदी को यहाँ से हटा दें हम तो मैथ भी आता है, थोड़ा कम आता है लेकिन आता है, जी एस भी आती है और रीजनिंग भी आती है। अगर हम बात करें सिलेबस की तो इसमें कोई इतना बड़ा वो नहीं आता, मतलब कोई लेंथी क्वेश्चंस नहीं आते। हिंदी में भी थोड़े आ, कम लेवल के पूछे जाते हैं, मैथ में भी थोड़े कम लेवल के, आर पी एफ में भी यही होता है, थोड़ा लेवल कम होता है, जी डी में भी कम ही होता है। और एक यू पी पुलिस का एग्जाम आपको दोबारा देना है तो उसमें भी यही टॉपिक है सारे चारों। तो ये जो तीनों क्लास है ये तीनों में काम आने वाली है। बाकी अगर ना, बाकी एस एस सी नाम होगा लेकिन आर पी एफ और यू पी के लिए भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बहुत काम आने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों आपसे एक बात और है, आप कोचिंग भी करते होंगे कहीं। कोचिंग करने का मतलब है कि आप कोचिंग ऐसे पर्सन से करिए, यानी कि ऐसे व्यक्ति, एक ऐसे बंदे से करिए जो खुद भी अपडेट रहे इन चीजों से, जैसे एस एस सी जी डी। दोस्तों मैं अपनी बता दूं तो मैं खुद अभी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा हूं, मेरे पास कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं है, आपकी तरह मैं भी तैयारी में हूं। तो दोस्तों ऐसे बंदे से करिए जो इन चीजों की तैयारी में हो, हकीकत में तैयारी में हो, यानी कि यू पी की तैयारी में हो, चाहे वो कांस्टेबल लेवल ना हो, वो हो एस आई लेवल हो या और पी सी एस लेवल हो, तो ऐसे बंदे से आप तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि आपको एक ऐसा फायदा रहेगा, इससे बेनिफिट ये मिलेगा कि ये खुद भी अप टू डेट रहेगा ना इन चीजों में, कि इसका सिलेबस क्या है या इसका सिलेबस क्या है, या इसका तो पता ही होगा ना एस आई का। तो जब इनके बारे में उस बंदे को सिलेबस के बारे में पूरी जानकारी होगी, क्योंकि वो भी एग्जाम में बैठने वाला है, तो आपको भी पूरी जानकारी देगा वो, ठीक है ना। अगर वो आपको जानकारी नहीं दे पा रहा है तो आप ऐसे बंदे से पढ़ रहे हैं कि वो खुद भी अप टू डेट नहीं है, मतलब आप ऐसे टीचर से पढ़ रहे हैं कि खुद भी कोचिंग करा रहा है, लगभग दस बीस साल हो गए उसे, बहुत पुराना उसका इंस्टीट्यूट है, कोचिंग सेंटर है, तो आप अब वो कोचिंग करा तो रहा है लेकिन अप टू डेट नहीं है, मतलब इन एग्जामों की तैयारी में नहीं है, पहले कभी करी थी अब नहीं है, सिलेबस चेंज हो चुके हैं। तो ऐसे बंदे से करिए जो इन चीजों की तैयारी में हो, अप टू डेट हो और फिलहाल में खुद भी तैयारी में हो, ठीक है, तो ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों हम अपने सिलेंडर पे आ जाते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। मैं अगर अपने सिलेंडर की बात करूं आयतन की, तो दोस्तों इसका आयतन यानी कि वॉल्यूम, ठीक है, इसका वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो दोस्तों आपको पता लग रहा होगा कि पाई आर स्क्वायर कहाँ था, टू डी में वृत्त पहुंच गए, टू डी में वृत्त, वहां पे था पाई आर स्क्वायर, केवल हाइट बढ़ी है इसमें, ठीक है। इसके बाद मैं आपसे बात करता हूं वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल की। केवल दो तीन कॉन्सेप्ट हैं इसमें। वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, तो दोस्तों ये भी बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है और इसमें लगता है टू पाई आर एच, यानी कि टू पाई are आप पहुंच गए होंगे, टू पाई आर एच इसमें फालतू है वृत्त वाले में से, ठीक है। एक होता है टोटल सरफेस एरिया यानी कि संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, ठीक है दोस्तों। तो इसका क्या होता है, two pi r h plus two pi r square, ठीक है। इसलिए इसको बोल देते हैं टू पाई are तो कॉमन आ जाता है यहां से भी और इधर से भी, और एच प्लस are अंदर होता है, ठीक है। तो ये दो तीन कॉन्सेप्ट आपके बनते हैं। वॉल्यूम हो गया आपका पाई आर स्क्वायर एच, वर्क पृष्ठ का क्षेत्रफल हो गया पाई आर पाई आर एच, और संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल टोटल सरफेस ये हो गया pi r pi r h plus two pi r square, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। बाकी का हम समझेंगे क्वेश्चन के माध्यम से ही। और आपको मैंने बताया था कि मेंसुरेशन टू डी हो या थ्री डी, मतलब कि जो भी आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है और जो चीज आपको दे रखी है उसके सामने उसी का कॉन्सेप्ट लगा दो। मान लो कि वो आयतन उसमें दे रखा है कि आयतन पाँच सौ है, तो आयतन का कॉन्सेप्ट लगाओ, बाकी जो चीज पूछे वो खुद ब खुद निकल के आ जाएगी, ठीक है ना। इस तरह से करना है, जो चीज दे रखी है क्वेश्चन में वही चीज लगानी है, ठीक है, उसी का कॉन्सेप्ट लगा दीजिए आप, फिर कोई परेशानी नहीं होगी, क्वेश्चन अपने आप सॉल्यूशन होता चला जाएगा।
पहले क्वेश्चन से बात करते हैं हम, क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन, एक बेलन की ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर तथा इसका व्यास दस सेंटीमीटर है। दोस्तों डायामीटर यानी कि व्यास क्या होता है? व्यास होता है टू are. इसका मतलब होता है कि दस दे रखा है मुझे व्यास और ये टू are होता है, आर निकालनी है मुझे तो दस बटा दो हो गई, यानी कि टू इधर पहुंच गया है और ये आर हो गई, तो आर का मतलब हुआ मेरा पांच। इस तरह से निकल के आएगी। लेकिन एग्जाम में और अपनी कॉपी में इस तरह से सॉल्व नहीं करनी है। अगर आपको समझना हो तो इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। बाकी सॉल्व ये करनी है कि आपको डायामीटर अगर दे रखा हो तो उसका आधा कर दीजिए, आर सीधी निकल के आ जाएगी, पांच हो जाएगी। और आर दे रखी हो यानी कि आर दस होगी और डायामीटर व्यास पूछ रहा है तो बीस कर दीजिए, दोगुना कर दीजिए। और मुझे हाइट यहाँ पे दे रखी है चौदह, ठीक है। आयतन मुझसे पूछा है क्या होता है, pi r square h. Pi की वैल्यू रखूंगा twenty two upon seven into r की वैल्यू फाइव इंटू फाइव और एच की वैल्यू रखूंगा फोर्टीन ट्यूब are, ठीक है। पांच से पांच पच्चीस और दो पचास इंटू ट्वेंटी टू, एक जीरो की जीरो और बाईस पंजा एक सौ दस, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब ऐसे निकल के आ जाएगा। सिर्फ इतनी सी ही जगह में आपका क्वेश्चन हो जाएगा, यानी कि सिर्फ एक लाइन में, अगली लाइन में आंसर आ जाएगा। ये तो चीज आपको पता होनी चाहिए, ये क्वेश्चन में ही दे रखी है दोनों चीजें, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। बहुत छोटा सा क्वेश्चन था। आगे चलते हैं क्वेश्चन में दोस्तों, सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपका क्या बोलता है? सेकंड क्वेश्चन आपका बोलता है एक बेलन की ऊंचाई अस्सी सेंटीमीटर है तथा इसके आधार का व्यास। तो दोस्तों इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको आधार का व्यास बोलता है या खाली व्यास बोलता है या कुछ भी बोले तो घबराने वाली बात नहीं है, व्यास आधार में ही होता है, ठीक है। तो सात सेंटीमीटर बोल रहा है और संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल आपसे पूछा है, तो अस्सी हो गई मेरी हाइट और आर मैं अगर बोलूं तो थ्री पॉइंट फाइव हो गई, मैं खुद ऐसे ही लिख लूं, सेंटीमीटर हैं दोनों, क्योंकि ये सेवन है डायामीटर तो ये थ्री पॉइंट फाइव हो गया। अगर मैं संपूर्ण पृष्ठ टोटल सरफेस एरिया की बात करता हूं तो उसका कॉन्सेप्ट है टू पाई are और अंदर एच प्लस are, ठीक है, यही होता है, ठीक है। टू का टू, इसकी वैल्यू लिखी थी ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और आर की वैल्यू लिखूंगा तो three point five, eighty plus three point five, ठीक है, आर की वैल्यू है ये। पॉइंट हटाएंगे तो नीचे टेन वन जीरो, देखो एक दो ये कटा, ये कटा सात बार और ये दस कैंसिल, ये सात से ये सात गया, ट्वेंटी टू नीचे बचा और ये हो गया एट्टी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। इस ब्रैकेट को हटा दूं, मल्टीप्लाई, नीचे टेन लगाऊंगा, क्यों, ये पॉइंट हटाना है, बाकी तो आप मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं आके, तो आंसर आ जाएगा सीधा। अगर आपको ये पॉइंट हटाना हो तो देखो ये ग्यारह बार जाएगा और ये बच जाएगा पांच बार, और पांच से ये जाएगा ये, कितनी बार, वन थ्री बचा थ्री थ्री यानी कि सिक्स बचा थ्री फाइव यानी कि सेवन, तो one six seven into eleven, seventy seven का सेवन, सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स और सेवन सेवेंटी थ्री यानी कि फिर सेवन और एटीन, ठीक है। तो सेंटीमीटर स्क्वायर इस तरह से आपको कर लेना है। एच दे रखी है अस्सी, are they रखी है थ्री पॉइंट फाइव, हमने टोटल सरफेस एरिया का कॉन्सेप्ट रखा, बाकी ये सॉल्विंग है और यहाँ आंसर, ठीक है। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों ये तो थे कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन, यानी कि आप लैंग्वेज में ना घबराएं, लैंग्वेज कुछ भी आए, जैसे आगे और भी क्वेश्चन आएंगे तो कॉन्सेप्ट तो यही तीन रहेंगे ना आपके, लैंग्वेज वो कुछ भी दे दे कॉन्सेप्ट तो यही लगेंगे। तो आपको यही सोच के चलना है कि केवल तीन कॉन्सेप्ट हैं और क्वेश्चन कुछ भी आ जाए, कैसी भी लैंग्वेज आ जाए, आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो तीसरा क्वेश्चन है हमारा, एक बेलन की ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है और इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दो सौ चौसठ सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसका इस बेलन का आयतन कितना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल आपको दे रखा है, यानी कि टू पाई आर एच, और वो दे रखा है कितना, दो सौ चौसठ। मैंने आपको क्या बताया था, जो भी चीज आपको दे रखी हो, यानी कि वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल आपको दे रखा है और उसी का कॉन्सेप्ट हम उसके सामने रख देते हैं। अब हमारा निकल के जो आएगा वही आंसर हो जाएगा, यानी कि निकल के आएगा, क्या निकल के आएगा, आर, और आर को हम रख देंगे आयतन के कॉन्सेप्ट में तो आंसर आ जाएगा। देखो टू की सेवन हो गया, आर हमें चाहिए और एच हमारी कितनी दे रखी है, फोर्टीन, ठीक है, और ये हो गया दो सौ चौसठ, ठीक है। देखो सेवन से ये कटेगा टू बार, ठीक है, मैं ट्वेंटी टू का अगर टेबल नहीं आता है तो इलेवन का तो आता होगा ना, टू बार, और इसको काट देता हूं यहाँ पे ट्वेंटी टू और फोर बचा तो फोर, देखो दो दूनी चार दूनी आठ और किए कटेगा थ्री, are बराबर आ गया मेरा थ्री। यहां से आपको पता है ना कैसे काटा है मैंने, सेवन से पहले ये फोर्टीन काटा, फिर इलेवन से काटा ये टू बार, और इलेवन से ही काटा इसको ट्वेंटी फोर बार। अब देखो ये दो दूनी चार दूनी आठ और सीधा आठ से मैंने काट दिया ये थ्री बार, ठीक है। तो आर की वैल्यू यहाँ से थ्री बची और यहाँ से यहाँ आर बचा और यहाँ पे थ्री बचा, तो आर की वैल्यू थ्री हो गई। अब मुझे चाहिए आयतन, वॉल्यूम। कॉन्सेप्ट क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, यानी कि twenty two upon seven, R की वैल्यू थ्री इंटू थ्री और एच की वैल्यू फोर्टीन। बस क्वेश्चन सॉल्व।
तीन तीन नौ दूनी अट्ठारह और into twenty two, eighteen two जा थर्टी सिक्स, एटीन टू जा थर्टी सिक्स और three thirty nine centimetre cube. ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है, कोई ज्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं था, केवल मैंने बोला था कि जो चीज आपको दे रखी है उसका कॉन्सेप्ट लगा दीजिए, आर की वैल्यू थ्री आ जाएगी, इधर ऐसे कैंसिल आउट करोगे तो अब आयतन का कॉन्सेप्ट रख दीजिए, सीधा आंसर आएगा आपका। ठीक है, तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन तो आपको इसी तरह से करने हैं, बस जो चीज दे रखी है उसका कॉन्सेप्ट रख दीजिए, छोटे छोटे क्वेश्चन इसी तरह से आ जाएंगे आपके कॉन्सेप्ट बेस पर। थोड़े से लेंदी जो क्वेश्चन होते हैं, जैसे अभी आगे आने वाले हैं, वीडियो को आप पूरा देखिए, काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है ए एल पी वगैरह के एग्जाम में, ग्रुप डी के वगैरह में। तो दोस्तों हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और दोस्तों अब क्वेश्चन ऐसे आने वाले हैं कि आपको क्वेश्चन तो बहुत छोटा होगा, क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन बड़ा होगा, सॉल्यूशन बहुत छोटा होगा, लेकिन होता क्या है उसमें एक माइंड लगाना पड़ता है, मतलब एक लैंग्वेज थोड़ी सी हार्ड होती है लेकिन सॉल्यूशन बहुत ईजी होता है। तो देखेंगे कैसी लैंग्वेज आएगी। किसी बेलन के आधार की त्रिज्या को आधा करके तथा ऊंचाई को वहीं पर रखकर एक नए बेलन के आयतन तथा दिए गए बेलन के आयतन का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसमें होता क्या है कि देखो पाई की वैल्यू अगर नया बेलन लिख लो या आधार को, आधार की त्रिज्या को ऊपर नीचे कर लो या एच को ऊपर नीचे कर लो, लेकिन पाई इसमें भी यही रहेगी और जो नया बनेगा उसमें भी वही रहेगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। एच की वैल्यू हमसे बोला है कि जो ये है पुराना वाला उसमें भी उतनी रहे और जो नया वाला है उसमें भी उतनी रहे, कोई दिक्कत होगी। और जो आर की वैल्यू है उसमें दे रखी है कि आर की वैल्यू इसमें यानी कि जो नया है उसमें तो आधी कर दी जाए यानी कि वन अपॉइंट टू कर दी जाए, और इसमें जितनी है उतनी रखी जाए यानी कि वन are होगी, इसमें वन अपॉइंट टू हो गई। ठीक है, मैंने मान लिया इसमें वन are है तो इसमें वन अपॉइंट टू हो गई। अगर मैं मानूं कि इसमें टू are है तो इसमें वन हो गई, क्योंकि आधी कर रखे हैं ना, क्वेश्चन में बोला है कि आधी रखें यानी कि त्रिज्या को आधा कर दें और ऊंचाई को बिल्कुल एक समान रखें, तो आयतन पर क्या फर्क पड़ेगा, यानी कि कितना एक दूसरे से अनुपात ज्ञात करें। ठीक है, तो इसमें दोस्तों हमें क्या मिला भाई, पाई की वैल्यू सेम रहेगी, एच उसने दे रखा है सेम ही रखना है तो सेम ही रहेगा, बस आर की वैल्यू आधा कर देनी है पुराने वाले से। और इसमें बोला है कि नया बेलन तथा पुराने बेलन की आयतन का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो ये है नया और ये है पुराना।
पहले मैं बताता हूं हल्की सी ट्रिक से, और ट्रिक यही थी, बस माइंड यही लगाना है कि पाई की वैल्यू बिल्कुल एकदम फिक्स हो गई, एच की वैल्यू वो कह रहा है फिक्स रखनी है, बस आर चेंज होगा। तो आर मैं यहाँ पे बोलता हूं तो आर ये बोलेगा कि यहाँ पे अगर मैं टू are मान लूं तो यहाँ पे वन are होगी, ठीक है। अब आर से आर तो कैंसिल आउट हो जाएगा, आर से आर कैंसिल आउट अनुपात में कैंसिल आउट हो जाएगा ना, यहाँ पे वन बचा और यहाँ पे बचा टू। सोचने वाली बात यह है कि वैल्यू होती क्या है आयतन की, आयतन की वैल्यू होती क्या है, सॉरी आयतन की वैल्यू होती क्या है, पाई आर स्क्वायर एच, यानी कि स्क्वायर आ रहा है पाई पे, ओ आर पे, ठीक है, ये और ये फिक्स, इस पे स्क्वायर आ रहा है यानी कि पाई आर स्क्वायर स्क्वायर आ रहा है, तो वन। इससे क्या हुआ, इससे पता ये लगा कि अगर मैं इन पे स्क्वायर करूं तो आयतन निकल आएगा ना, अगर वन और फोर इतना अनुपात हो जाएगा इसका। समझाने में टाइम लगा है दोस्तों, करने में टाइम नहीं लगेगा बिल्कुल भी। सीधा सीधा ये जाना है कि पाई आर स्क्वायर एच होती है आयतन सिलेंडर का, ठीक है। इसमें पाई की वैल्यू फिक्स कर दी, एच की वैल्यू फिक्स कर दी, आर की वैल्यू फिक्स नहीं है, ये दो है ये एक है, और इस पे स्क्वायर करना है तो आयतन निकल आएगा, ठीक है। तो स्क्वायर कर दिया वन रेशो फोर, ये हो जाएगा आपके आयतन का अनुपात, यानी कि नए बेलन का एक आएगा और पुराना बेलन जो है उसका चार आएगा, इस हिसाब से जो हिसाब यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। बाकी अगर मैं बात करूं कॉन्सेप्ट से करने की, तो कॉन्सेप्ट क्या होगा, कॉन्सेप्ट होगा, देखो कॉन्सेप्ट क्या होगा, सीधा यही कि पाई आर स्क्वायर एच अनुपात pi r square h, pi की वैल्यू तो सेम रहेगी, आर की वैल्यू नए वाले में वन are हो गई, तो वन are का स्क्वायर कितना हो गया भाई, वन का स्क्वायर तो वन ही होता है। चलो आर भी लिख लेते हैं, आर लिखो मत लिखो कट जाएगा, तो into one r square into h same रहेगा, ratio pi same, two r का जगह हो गया फोर are square, are वही वाला लिख लेते हैं हम, और एच भी सेम रहेगा, ठीक है। पाई से पाई कैंसिल आउट हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, एच से एच हो गया, यहाँ पे बचा वन और रेशियो यहाँ पे बचा फोर। तो किसी भी तरह से आप कर सकते हैं। एक ये चीज है कि आप कॉपी पेंसिल लेके सॉल्व कर रहे हैं तो उसमें टाइम लगता है, बाकी आप अगर अपना माइंड लगा के देखें तो केवल पाई आर स्क्वायर एच होती है और इसमें पाई फिक्स होती ही है, एच वो बोल रहा है कि फिक्स ही रखना है वहीं पर रखने पर, आर बोल रहा है कि आधा कर दो, तो हम मानेंगे कि पुराना दो था नया एक, भाई छोटी से छोटी वैल्यू मानो ना, और ऐसी मानो कि जिसमें सॉल्व करने में दिक्कत ना हो। भाई हम पुराने को एक मान ले तो इसको एक बटे दो मानेंगे ना, और बटे में दिक्कत होती है ना सॉल्व करने में आपको भी और बाकी औरों को भी होती है।
तो हम ऐसा मानेंगे ना कि जो फिक्स मतलब दिक्कत ना हो, तो टू हो गया और ये वन हो गया। इसको पाई आर स्क्वायर एच होती है तो स्क्वायर करेंगे तो वन स्क्वायर फोर से केवल और केवल इतनी सी सॉल्विंग है। आप इतना लंबा क्यों जाते हैं, सिर्फ इतना सा रखो, माइंड में रखो ना सब चीज, पेन कम चलाओ, केवल माइंड चलाओ ज्यादा, ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन आपने देखा, लैंग्वेज देखी, और फिर अपने माइंड लगाने का तरीका भी देखा और कॉन्सेप्ट से भी देखा। जो चीज आपको अच्छी लगे, जैसे अच्छी लगे। बाकी अगर आप बिगिनर हैं, यानी कि अभी चालू किया है आपने कोचिंग, तो कॉन्सेप्ट से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि याद भी रहेगा, और ट्रिक से करेंगे तो थोड़ा कम याद रहेगा। बाकी आप अगर पुराने हैं, थोड़े ओल्ड हैं, तो ट्रिक से कर सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो बेलनों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है तथा इनकी ऊंचाइयों का अनुपात पांच अनुपात तीन। यानी कि दोस्तों अगर मैं आर की बात करूं तो दो बेलन है, इनकी दो अनुपात तीन त्रिज्या का अनुपात है, और मैं हाइट की बात करूं तो पांच अनुपात तीन। इसमें हमसे पूछा है कि आयतनों का अनुपात कितना होगा। दोस्तों आयतनों का अनुपात, दोस्तों सबसे पहले मैं ट्रिक से बताता हूं, सीधा यहाँ पे लिखता हूं पाई आर स्क्वायर एच। देखो पाई इसमें लगा दो, मतलब इस वाले में लगा दो या इस वाले में लगा दो, इस वाले सिलेंडर में लगा दो या इस वाले सिलेंडर में लगा दो, पाई की वैल्यू सेम रहेगी। आर पे स्क्वायर लग रहा है तो आर पे स्क्वायर लगा दो, चार अनुपात नाइन हो गया, एच पे पांच अनुपात तीन ही रहेगा। अब होता क्या है कि इसकी इसकी मल्टीप्लाई होती है, तो चार पंजा बीस और नौ तीन सत्ताईस, ये हो जाएगा आयतन का अनुपात। बाकी अगर आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करते हैं तो ये भी चीज करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन में देखेंगे दो अनुपात तीन, तो दो का चार पंजा बीस और नौ तिया सत्ताईस, ऐसे कर सकते हैं सीधा डायरेक्ट आंसर। बाकी ऐसे भी कर सकते हैं जैसे मैंने किया है। और आपको चाहिए कि कॉन्सेप्ट से ही बताना है तो कॉन्सेप्ट भी देख लीजिएगा एक बार। कॉन्सेप्ट होता ही पाई आर स्क्वायर एच है, ठीक है। अब यहाँ पे भी लिख लिया मैंने पाई आर स्क्वायर एच, और देखो ये तो सेम होता है तो इसको तो यहीं कैंसिल आउट कर दूं, क्या जरूरत है आगे लिखने की। आर स्क्वायर की बात करूं तो कितना है चार, इंटू एच की बात करूं तो कितना है इसका पांच अनुपात, इसकी बात करूं तो आर स्क्वायर हो गया नाइन इंटू ये हो गया थ्री का थ्री, तो ये हो गया सत्ताईस रेशियो बीस।
तो ये आपके ऊपर है कि आप पहले कॉपी पेन उठा के अपना कॉन्सेप्ट लिखते हैं या डायरेक्टली ये चीज लिखते हैं। टाइम इस जगह लगता है, आपके सीधा एक्सपीरियंस काम आएगा। एक्सपीरियंस का मतलब है आपकी जो रिवीजन है, रिवीजन रिवीजन रिवीजन, वो चीज काम आएगी। कितनी प्रैक्टिस करते हैं आप मैथ की, तो आप सीधा सीधा लिखा सकते हैं कि पाई तो भाई कैंसिल आउट हो जाएगा, वैल्यू एकदम फिक्स होती है इसकी, और आर स्क्वायर होता है तो फोर कर दीजिए, और एच का मल्टीप्लाई होता है तो फोर इंटू फाइव बराबर ट्वेंटी, और एच इधर रखेंगे तो थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन इंटू थ्री बराबर ट्वेंटी सेवन। और इस तरह से आप केवल और केवल ए ऑप्शन होगा या कोई भी ऑप्शन हो तो उस पर टिक कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है, केवल केवल आंसर बिना पेन उठाए, ठीक है। तो ये ऐसे हैं, ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसमें माइंड लगाने की जरूरत है। बाकी क्वेश्चन तो आपको पता है कितने लंबे चौड़े होते हैं और भी आते हैं, ठीक है। और दोस्तों सीधी सीधी बात मैं अगर बताऊं तो मेंसुरेशन थ्री डी से जो भी क्वेश्चन आता है ना, वो केवल आ, उस टाइप के आते हैं कि मतलब त्रिज्या को बीस परसेंट बढ़ाने पर क्षेत्रफल पर क्या फर्क पड़ेगा, आयतन पर क्या फर्क पड़ेगा, या एक रेशो से रिलेटेड मेंसुरेशन थ्री डी के सारे क्वेश्चंस आते हैं। बहुत बहुत सारे क्वेश्चन आपने देखे होंगे बुक वगैरह में भी। तो इसी तरह से होते हैं अनुपात वाले या परसेंटेज वाले मेंसुरेशन थ्री डी में भी कि बीस परसेंट बढ़ाया जाए, पचास परसेंट बढ़ाया जाए, पचास परसेंट घटाया जाए तो क्या फर्क पड़ेगा, ये चीज ज्यादा आती है। दुगना कर दिया जाए, चौगुना कर दिया जाए, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन पर चलते हैं। हम भी इस टाइप का एक क्वेश्चन डालेंगे, बाकी मैंने दो करा दिए आपको रेशो के, एक क्वेश्चन परसेंटेज का भी इसमें डाला है वीडियो में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कुआं है, एक कुएं को खोदा जाता है जो बाईस पॉइंट पाँच मीटर गहरा है। तो दोस्तों मीटर गहरा का मतलब है कि एच हो गई पूरी हाइट ही तो हुई, तो हाइट है इसकी बाईस पॉइंट पाँच, ठीक है। इसके बाद में चलता हूं मैं, तो इसमें तथा जिसका व्यास सेवन मीटर है, ठीक है, और इसे अंदर की ओर एक धरातल पर तीस रुपए प्रति वर्ग मीटर की दर से पलस्तर करने का खर्च कितना होगा। तो दोस्तों मैं व्यास यहां से बोला है, तो व्यास कितना बोला है इसने, सात मीटर, यानी कि सात मीटर बोला है, तो मेरी आर कितनी हो गई, ये भी मीटर है, तो आर हो गई मेरी थ्री पॉइंट फाइव। इसने वक्र पृष्ठ की बात करी है, तो वक्र वक्र पृष्ठ का क्या होता है, pi R H, two pi R H, ठीक है। तो two into twenty two upon seven, R हो गई थ्री पॉइंट फाइव और एच हो गया मेरा twenty two point five upon ten लिख लूँ इसे हटा के, इसे भी हटा के अपॉन टेन लिख लेता हूँ। देखिए टू से और ये कटेगा और ये कटेगा सेवन और सेवन से ही कटेगा, ठीक है। अब मैं इस टेन को कैंसिल आउट करता हूं तो ये कटेगा इलेवन बार और ये कटेगा फाइव से कटेगा, देखो फोर और फाइव ट्वेंटी फाइव, तो इलेवन इंटू फोर्टी फाइव, ये तो आया इसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। ठीक है, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, देखो फिफ्टी फाइव और फोर्टी फोर और ये हो गया फोर्टी नाइन सेंटीमीटर स्क्वायर होगा ना भाई। एक मीटर स्क्वायर में आपको लगते हैं तीस रुपए, तो इतने में कितने लगेंगे, यानी कि एक मीटर स्क्वायर में एक मीटर स्क्वायर में एक मीटर स्क्वायर में लगते हैं आपको थर्टी रुपीज और टू मीटर स्क्वायर में लगेंगे सिक्सटी रुपीज। इसलिए मैं बोलूं कि एक मीटर स्क्वायर में थर्टी रुपीज और टू मीटर स्क्वायर में सिक्सटी रुपीज। आपने कैसे बताया? आपने बताया कि इस टू की मल्टीप्लाई थर्टी में कर दी, तो मैं बोलूं four nine five metre square की कितनी वैल्यू होगी भाई, thirty into four nine five कितनी हो जाएगी भाई, जीरो का जीरो आ जाएगा, थ्री से फाइव फिफ्टीन वन, थ्री से nine twenty seven one twenty eight और थ्री से ट्वेल्व और फोर फोर्टीन, इतना रुपीज का हमारा खर्चा आएगा। ठीक है, चौदह हजार आठ सौ पचास। ओके, तो इस क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। यहां से तो ये सिर्फ क्वेश्चन ही क्वेश्चन है, इसके बाद में सॉल्यूशन है। टू पाई आर एच, इसकी वैल्यू निकाल ली हमने फोर नाइन फाइव। ठीक है, इसके बाद एक सेंटी एक मीटर स्क्वायर में थर्टी रुपीज, तो फोर नाइन फाइव में कितने, तो thirty into four nine five चौदह हजार आठ सौ पचास। ठीक है, तो और भी क्वेश्चन होंगे इस टाइप से, आपको इस तरह से करने हैं। एक क्वेश्चन और है इस वीडियो में, वो है परसेंटेज वाला, वही जो मैंने आपको बताया था कि त्रिज्या को घटाने पर या हाइट को घटाने पर क्या फर्क पड़ता है। कुछ भी पूछ सकता है फर्क के लिए, टोटल सरफेस एरिया भी पूछ सकता है कि उस पर क्या फर्क पड़ेगा, वॉल्यूम को भी पूछ सकता है उस पर क्या फर्क पड़ेगा। तो दोस्तों इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है ये। तो किसी बेलन की ऊंचाई में पंद्रह परसेंट की वृद्धि करने पर तथा इसके आधार की त्रिज्या में दस परसेंट की कमी करने पर इसके वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल में क्या फर्क पड़ेगा। तो दोस्तों मैंने बताया था कि वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल या संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल तो इस तरह से आपको मिलेगा, या मीटर स्क्वायर होगा। तो दोस्तों क्षेत्रफल कोई सा भी हो मीटर स्क्वायर आता है, वॉल्यूम कोई सा भी हो मीटर क्यूब आएगा, सेंटीमीटर क्यूब आएगा। बाकी और भी चीज है जैसे लंबाई हो गई, चौड़ाई हो गई, त्रिज्या हो गई, व्यास हो गई, ऊंचाई हो गई, उसमें सेंटीमीटर आता है और मीटर आता है। तो हमें सबसे पहले देखना है कि ये हम ऊंचाई और त्रिज्या की बात कर रहे हैं तो इस चीज से, यानी कि पावर वन से पावर टू की चीजों में हम जा रहे हैं। तो इस तरह से आपको ध्यान रखनी पड़ती है ये भी चीज इसमें। बाकी ये क्वेश्चन है नहीं इस टाइप का क्वेश्चन, अलग टाइप का है जो मैं कराऊंगा अभी। ये टाइप का जो क्वेश्चन है वो इस वीडियो में नहीं है। बाकी ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि आपसे पूछे कि अगर किसी की त्रिज्या है उसको दुगना कर दिया जाए, दुगना कर दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो उसका क्षेत्रफल होगा चार गुना बढ़ जाएगा। उसकी दोगुनी त्रिज्या बढ़ा दी जाए तो क्षेत्रफल चार गुना बढ़ जाएगा, आयतन आठ गुना बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि टू की पावर थ्री में आयतन और टू की पावर टू में क्षेत्रफल, ठीक है। इस तरह से आपको अगर घटा दिया जाए तो चार गुना ही घटेगा और आठ गुना ही घटेगा, ठीक है। इस तरह से करना है आपको। और परसेंटेज का क्वेश्चन है तो आपको इस तरह से करना है। देखो ये तो वही क्वेश्चन हो गया ना जो उसमें होता है डिस्काउंट वाला क्वेश्चन, बट्टे वाला question, minus ten minus fifteen into ten upon hundred. बाकी और भी टाइप है, ये टाइप थोड़ा इसलिए इजी हो जाता है कि ये शुरू में ही कोचिंग वाले बता देते हैं सारी चीज। तो यहाँ पे पांच बचेगा, माइनस जीरो से जीरो काटेंगे, थ्री अपॉन टू, और ये हो गया थ्री पॉइंट फाइव। कैसे हुआ, पांच दूनी दस माइनस सात, तो सात बटे दो, और ये हो गया थ्री पॉइंट फाइव। प्लस में आ रहा है ना तो वृद्धि होगी, तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट की वृद्धि हो जाएगी इसमें, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट की, ठीक है। तो ये वाला आप याद रखिएगा। बाकी और अगर आपको जरूरत है तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आ सकते हैं, और भी क्वेश्चन और भी क्वेश्चन लेके और और भी तरीके हम आपको इसके दे देंगे। लगभग दो तीन तरीके होते हैं जो मेरी जानकारी में है फिलहाल, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को इस तरीके से करिए, अगर आपको पसंद नहीं है तो व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज करिए कोई भी क्वेश्चन, हम उसका अगर आप अलग तरीका लेते हैं, अलग कॉन्सेप्ट से लेते हैं तो वो भी बता देंगे। तो thank you दोस्तों, और अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो दोस्तों thank you.